अगर आपके पेट में गैस बनती है, आपको कब्ज, एसिडिटी और पेट फूलना जैसी समस्या है, साथ ही आपका जी मिचलाता है, खट्टी डकारें आती हैं, तो आपके साथ दो घरेलू नुस्खे शेयर कर रही हूँ। तो सबसे पहला जो नुस्खा है उसके लिए आपको चाहिए जायफल। ये जो जायफल है आपके लिए बहुत ही लाभदायक साबित होगा। आपकी जो गैस की समस्या है, पेट फूलना है, जी मिचलाना है, वो सारी समस्याएँ दूर हो जाएगी। ये जो जायफल होता है गर्म होता है, लेकिन आपको इसे लेना कैसे है ताकि ये आपको नुकसान भी ना करे और आपको गैस की समस्या से बहुत ही जल्दी छुटकारा दिलाए। तो देखिए आप क्या करेंगे, आप जो जायफल है ना इसे घिस लेंगे इस तरीके से ग्रेटर से, आसानी से घिस जाता है, कोई दिक्कत नहीं होती है। तो इस तरह आपको इसे घिस लेना है, थोड़ा सा ही चाहिए आपको, पूरा जायफल घिसना नहीं है, आपको मात्र दो चुटकी जायफल चाहिए। ये देखिए मैंने जायफल को घिस के लिया है और चुटकी से ले रही हूँ, केवल दो चुटकी, ज़्यादा का सेवन नहीं करना है, गर्म होता है, बस इतना ही लें जितना मैंने बताया है। ये दो चुटकी जो जायफल है ना, इसमें अब आप डालेंगे नींबू का रस, ठीक है। आधा नींबू ले लेना है और इसमें आपको डालना है नींबू का रस, लगभग डेढ़ चम्मच के करीब आप इसमें नींबू का रस डाल दें, ठीक है। और अब आप इसे बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। और आपको इसे लेना कैसे है वो बता देती हूँ। देखिए डेली जब आप शाम को खाना खाने के बाद फ्री हो जाएं, जब आप सोने जा रहे हैं, तब आपको इसे लेना है। और इसे लेने के बाद आपको पीना है एक गिलास गुनगुना पानी और फिर आपको सो जाना है। इस तरह आपको सात दिन लगातार इसे लेना है। आपके जो पेट में गैस की समस्या है, कब्ज है, जी मिचलाता है या आपको खट्टी डकारें आती हैं, एसिडिटी की प्रॉब्लम है, वो सब समस्या दूर हो जाएगी। बस एक बात का ध्यान रखें कि जब आप इस नुस्खे को लेंगे तो उसके बाद आपको एक गिलास गुनगुना पानी ज़रूर पीना है, चाहे गर्मी के दिन है चाहे सर्दी के, आपको पानी गुनगुना ही लेना है, ठीक है। इस तरह जब आप इसे लेंगे और गुनगुना पानी पिएंगे तो सुबह आपका पेट भी बहुत ही अच्छे से साफ़ होगा और आपके पेट से रिलेटेड सारी प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएंगी। अब दूसरा नुस्खा जो है उसके लिए आप क्या करेंगे, गैस पर रखेंगे एक बर्तन और इसमें डाल देंगे डेढ़ गिलास पानी। पानी को आप अच्छी तरीके से गर्म होने दें, ठीक है। जब पानी गर्म हो जाए तो आपको इसमें डालना है साबुत धनिया, जो हमारे किचन में होता है ना वही धनिया है। ये आपके पेट से संबंधित समस्याओं को दूर करने में बहुत ही ज़्यादा लाभकारी होता है। तो यहाँ पर आपको इसमें दो चम्मच ही साबुत धनिया डाल देना है, बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, बस दो चम्मच काफ़ी होगा। अच्छे तरीके से इसे मिक्स कर लें। अब आप पानी में आने दें अच्छा सा उबाल, ठीक है। इसे हाई फ्लेम पर आपको छोड़ना है और इसमें अच्छा उबाल आने देना है।
देखिए, जो लोग पहला वाला नुस्खा नहीं अपनाना चाहते तो वो इस धनिए वाले नुस्खे को अपनाएं, क्योंकि जो धनिया होता है उसकी तासीर होती है एकदम ठंडी, ये गर्म नहीं होता है। तो आप इसका सेवन सात दिन तक लगातार कर लीजिए, पेट से संबंधित समस्याओं से आपको छुटकारा मिल जाएगा। तो देखिए, पानी जो है अच्छी तरह उबल चुका है और पानी का कलर भी आप देख सकते हैं चेंज हो गया है। पानी में अच्छा उबाल आने लग गया है। तो अब आपको इस पानी को बहुत ज़्यादा देर तक नहीं उबालना है। इस तरह जब बड़ा उबाल आ जाएगा तो उसके बाद आप लगभग दो मिनट के लिए इसे और उबालेंगे, बस। इससे ज़्यादा आपको इसे नहीं उबालना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं दो मिनट के लिए इसे और उबाल लेती हूँ और उसके बाद आप गैस का फ्लेम कर देंगे ऑफ और इसे आप ऐसे ही छोड़ेंगे। ऐसे ही इसे आप पूरी तरीके से ठंडा होने दें, ठीक है। धनिया को इसमें ही पड़ा रहने दें और बस इसे ठंडा होने दें। और जब ये पानी पूरी तरीके से ठंडा हो जाएगा तब आपको इसे छान लेना है। तो यहाँ पर पानी हो चुका है ठंडा, तो मैं इसे छान लेती हूँ। अब इस पानी को आपको पीना कब है और कितनी मात्रा में पीना है वो सब मैं आपको बताऊंगी। तो देखिए, पानी को इस तरह आप छान कर किसी बॉटल में, जग में, किसी भी बर्तन में भरकर रख लीजिए। और इस पानी को आपको एक बार में नहीं पीना है, दिन में तीन चार बार आपको थोड़ा-थोड़ा ये पानी पीना है। अगर आप दिन में अपने काम पर जाते हैं, आपको समय नहीं मिलता है, आप वर्किंग हैं, तो आप केवल सुबह और शाम दो टाइम भी इसे पी सकते हैं।
आपको एक बार में एक चौथाई गिलास पानी ही पीना है, इससे ज़्यादा नहीं पीना है। वन वीक तक लगातार आप इसे ऐसे सेवन करें जैसे मैंने बताया है। आपके पेट की गर्मी, कब्ज, गैस, एसिडिटी, जी मचलाना, खट्टी डकारें आना, ये सब समस्याएं दूर हो जाएंगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक, कमेंट, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करें।